Hello friends, तो क्या हाल है दोस्तों। दोस्तों जैसा हम लोग जानते हैं यहाँ पे नोकिया की तरफ से Nokia five point three, हाँ दोस्तों ये वाला फ़ोन दोस्तों लॉन्च हुआ था। काफ़ी फ़ोन अच्छा है क्योंकि दोस्तों यहाँ पे इसका जो लुक जो है पीछे साइड जो यहाँ पे क्वाड कैमरा सेटअप जो सर्कल में दे रखा है वो दोस्तों काफ़ी अच्छा लगता है। वही जगह यहाँ पे इन्फिनिक्स की बात करें तो इन्फिनिक्स में यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया है क्योंकि यहाँ पे Infinix zero eight i यहाँ पे इसने ये वाला फ़ोन लॉन्च किया है, काफ़ी अच्छा फ़ोन लॉन्च किया है इसने दोस्तों। तो इसमें हमें हमें मतलब बहुत ज़्यादा कमाल कमाल के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों आज हम इन्हीं दोनों फ़ोन में एक डिटेल कंपेरिजन रिव्यू करने वाले हैं। अगर दोस्तों आपके मन में कोई ऐसी सवाल है कि इन दोनों फ़ोन में से आपके लिए कौन सा फ़ोन बेस्ट रहने वाला है, तो दोस्तों आप एकदम सही वीडियो में आए। इस वीडियो को देखने के बाद आपका वाला डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं हूं समीर, आप देखें technology secrets, बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे Nokia five point three आपको अमेजन पे देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे फ्लिपकार्ट पे आपको यहाँ पे इन्फिनिक्स का फ़ोन देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों वेरिएंट और रेट में नोकिया में आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, फोर सिक्सटी फोर और सिक्स सिक्सटी फोर वाला। वही जगह इन्फिनिक्स में आपको सिंगल वेरिएंट देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको आठ जी बी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल मेमोरी आपको देखने को मिल जाएगी। वही जगह जो प्राइस रेट का कंपेरिजन है वो तो आप देख ही पा रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे कलर्स में नोकिया में आपको तीन कलर देखने को मिल जाएंगे, सैंड, केयान और चारकोल। वही जगह यहाँ पे इन्फिनिक्स में आपको सिर्फ दो ही कलर देखने को मिलेंगे, सिल्वर डायमंड और ब्लैक डायमंड। दोस्तों कलर्स दोनों में काफ़ी अच्छे दे रखे हुए हैं। और दोस्तों यहाँ पे मेमोरी टाइप में आपको नोकिया में E M M C five point one मिलती है। हाँ दोस्तों ये थोड़ी सी ओल्ड हो चुकी है, थोड़ी सी पुरानी है और दोस्तों ये थोड़ा सा स्लो भी काम करती है। वही जगह लेकिन इन्फिनिक्स में आपको यहाँ पे U F S two point one की स्टोरेज टाइप मिल जाती है जो कि काफ़ी फास्ट है। वही जगह यहाँ पे रैम टाइप आपको दोनों में बहुत अच्छा मिल जाता है, L P D D R four X की। और दोस्तों यहाँ पे फिजिकल ओवरव्यू में आपको दोनों में पॉलीकॉर्बोनेट बैक मिलता है। हाँ दोस्तों यहाँ पे एक तरह की मतलब प्लास्टिक ही होती है। वही जगह यहाँ पे आपको नोकिया में मैटी फिनिश के साथ मिलेगा, साथ ही साथ इसका जो बैक साइड है वो एक स्क्रैच रेजिस्टेंस भी है। वही जगह इन्फिनिक्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको डायमंड डिजाइन के साथ आपको मिलता है जो कि कॉम्बिनेशन है यहाँ पे ग्लॉसी और मैटी फिनिश के साथ। और दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे साइड दोनों में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे नोकिया में आपको सेकेंडरी माइक्रोफोन मिल जाता है, लेकिन इन्फिनिक्स में आपको सेकेंडरी माइक्रोफोन नहीं देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि जब आप ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं या वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन का काम यहाँ पे नोकिया में हो जाएगा, लेकिन इन्फिनिक्स में नहीं हो पाएगा। वही जगह यहाँ पे नोकिया में लेफ्ट साइड में डेडिकेटेड गूगल असिस्टेंट की की हमको मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही साथ यहाँ पे हमें राइट साइड में पावर बटन के ऊपर हमें एल ई डी नोटिफिकेशन light भी मिल जाती है नोकिया में। नोकिया में हमें यहाँ पे पीछे साइड यानी कि रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट मिलता है, वही जगह इन्फिनिक्स में हमें यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट मिलता है यानी कि पावर बटन के ऊपर। तो दोस्तों ये हो गया इसका फुल कंप्लीट फिजिकल ओवरव्यू। अब दोस्तों यहाँ पे फिजिकल डायमेंशन की बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले थिकनेस यानी इसकी मोटाई की, तो नोकिया थोड़ा सा पतला है, eight point five eight point five M M की इसकी मोटाई है और इन्फिनिक्स की nine point zero seven M M की इसकी मोटाई है। वही जगह नोकिया थोड़ा सा हल्का भी वन एट्टी फाइव ग्राम का, वही जगह इन्फिनिक्स जो है दो सौ दस पॉइंट पाँच ग्राम का है। अब दोस्तों इन the box content की बात करते हैं तो आपको दोनों में बैक कवर देखने को मिल जाएगा। नोकिया में आपको दस वॉट का चार्जर मिलेगा, Infinix में आपको अठारह वाट का चार्जर इन the box मिल जाएगा। हालांकि यहाँ पे तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है। ईयरफोन्स आपको नोकिया में मिल जाएंगे, इन्फिनिक्स में आपको ईयरफोन्स देखने को नहीं मिलेंगे। स्क्रीन गार्ड आपको इन्फिनिक्स में मिल जाएगा, लेकिन आपको नोकिया में स्क्रीन गार्ड देखने को नहीं मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे बैटरी में आपको दोनों में बैटरी काफ़ी अच्छी दे रखी हुई है। नोकिया में चार हज़ार एम एच की, वही जगह यहाँ पे इन्फिनिक्स में चार हज़ार पाँच सौ एम एच की आपको मिल जाती है। चार्जिंग टाइम कोई ऑफिशियली मेंशन तो नहीं था, लेकिन मेरा खुद का अंदाजा है कि नोकिया को ढाई घंटे के आसपास चार्जिंग टाइम लेगा। वही जगह इन्फिनिक्स जो है वो डेढ़ से दो और दो घंटे के बीच में फुल चार्ज हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे कैमरे की बात करते हैं तो यहाँ पे किस तरह का कैमरा सेटअप देखा वो तो आप देख ही पा रहे हैं। नोकिया में आपको क्वाड यानी कि चार कैमरे का सेटअप मिल जाता है एक सर्किल में, वही जगह इन्फिनिक्स में आपको चार कैमरे का सेटअप मिलता है एक डायमंड कट कैमरा मॉड्यूल में, जो कि दोस्तों इसकी जो आ, मतलब जो डिज़ाइन है और भी ज़्यादा इसको इन्हेंस कर देता है। और दोस्तों यहाँ पे आपको नोकिया में तेरह मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है जिसका aperture F one point eight है। वही जगह यहाँ पे इन्फिनिक्स में आपको फोर्टी एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है जिसका aperture F one point seven nine है। नोकिया में आपको पाँच मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड जिसका यहाँ पे एक सौ अट्ठारह डिग्री फील्ड ऑफ व्यू, यानी कि इतना एरिया ये कवर कर सकता है। वही जगह इन्फिनिक्स में आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिल जाता है जो कि यहाँ पे एक सौ उन्नीस डिग्री फील्ड ऑफ व्यू है। बाकी आपको नोकिया में दो दो मेगापिक्सल का मैक्रो एंड डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाते हैं। वही जगह इन्फिनिक्स में आपको दो मेगापिक्सल का डेप्थ और यहाँ पे दो मेगापिक्सल का ए आई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यहाँ पे आपको लेंस देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों आपने मेरा वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा जो जिसमें मैंने बताया था कि जो फ़ोन दस हज़ार या बारह हज़ार तक की होते हैं उसमें अल्ट्रा वाइड कैमरा क्यों नहीं होता, तो दोस्तों उसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखी हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को जाके जरूर देख लीजिएगा क्योंकि दोस्तों वो वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल और दोस्तों काफ़ी अच्छी वीडियो है। और दोस्तों यहाँ पे कुछ और फीचर्स की बात करते हैं तो दोनों में आपको सारे के सारे मोड्स मिल जाते हैं। ए आई के कई सारे मोड्स हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मतलब सारे मोड्स आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ पे नाइट मोड भी देखने को मिल जाएगा, ई I S भी देखने को मिल रहा है, यानी कि आप जब वीडियो शूट करेंगे तो वीडियो काफ़ी स्टेबल रहने वाला है। साथ ही साथ आप four K at the rate thirty F P S तक की वीडियो शूट कर सकते हैं। नोकिया में आपको पीछे side single L E D flash मिल जाता है, वही जगह इन्फिनिक्स में आपको क्वाड यानी कि चार एल ई डी फ्लैश पीछे साइड आपको मिल जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे सेल्फी कैमरे में आपको यहाँ पे नोकिया में आ, जैसा कि यहाँ पे आपको सेटअप तो आप देख ही पा रहे हैं, नोकिया में आपको वाटर ड्रॉप नॉच आपको मिल जाती है, एक सिंगल सेल्फी कैमरा सेटअप मिल जाएगा। वही जगह इन्फिनिक्स में आपको डुअल यानी कि दो कैमरा आपको यहाँ पे मिल रहा है जो कि साइड पंच होल टाइप आपको सेल्फी मिल जाती है। और दोस्तों नोकिया में आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है जिसका aperture F two point zero, वही जगह इन्फिनिक्स में आपको सोलह मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा जिसका aperture F two point zero eight megapixel का यहाँ पे वाइड एंगल यहाँ पे लेंस आपको दे रखा है, जो इसमें जब आप ग्रुप सेल्फी लेंगे तो उसके लिए वाला कैमरा काम आने वाला है। अपर्चर इसका एफ टू पॉइंट टू मिल जाता है, one zero five degree field of view है। वही जगह इसमें भी आपको सारे सारे मोड्स मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे नोकिया में नाइट मोड देखने को नहीं मिलेगा सेल्फी में, लेकिन यहाँ पे इन्फिनिक्स में आपको नाइट मोड मिल जाएगा। वही जगह ई I S हमको दोनों मिल रहा है। नोकिया में फुल एच डी तक की वीडियो शूट कर सकते हैं, इन्फिनिक्स में आप फोर के तक की वीडियो शूट कर सकते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे आपको dual L E D flash front में भी आपको मिल जाते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और दोस्तों डिस्प्ले में यहाँ पे इन्फिनिक्स का डिस्प्ले बहुत बड़ा दे रखा हुआ है six point eight five inch का, साथ ही साथ आपको यहाँ पे full H D plus I P S display मिल रहा है। वही जगह नोकिया में हमको यहाँ पे six point five five inch का यहाँ पे डिस्प्ले मिल रहा है, जिसमें हमको H D plus I P S display मिल रहा है। रेजोल्यूशन यहाँ पे इन्फिनिक्स के काफ़ी ज़्यादा है, two four six zero into one zero eight zero pixels, वही जगह Nokia one six zero zero into seven two zero pixels पे आपको यहाँ पे रेजोल्यूशन आपको मिल जाते हैं। पी पी आई डेंसिटी यहाँ पे आपको इन्फिनिक्स की काफ़ी अच्छी मिली थ्री नाइन्टी टू, वही जगह नोकिया में आपको सिर्फ टू सिक्सटी एट मिल रही है। गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन आपको दोनों मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे इन्फिनिक्स में कोई ऑफिशियली मेंशन नहीं था, मेरा खुद का अंदाजा है, क्योंकि यहाँ पे जिस हिसाब से इसके प्राइस रेट है उस हिसाब से उतनी प्रोटेक्शन आपको मिल जाएगी। यहाँ पे नोकिया में आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, वही जगह यहाँ पे इन्फिनिक्स में आपको नाइन्टी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिल रहा है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे एक सौ अस्सी हर्ट्ज यहाँ पे आपको टच सैम्पलिंग रेट भी आपको मिल रहा है। ब्राइटनेस दोस्तों इन्फिनिक्स की फोर एट्टी निट्स है, वही जगह यहाँ पे नोकिया की थोड़ी सी कम है फोर फिफ्टी निट्स। लेकिन दोस्तों आपको कोई आउटडोर विजिबिलिटी और यहाँ पे अगर इसके इन सब की बात करते हैं तो आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। एस्पेक्ट रेशियो नोकिया में ट्वेंटी टू नाइन, वही जगह इन्फिनिक्स में twenty five twenty point five to nine आपको मिल जाता है। प्रोसेसर में आपको नोकिया में Qualcomm Snapdragon six sixty five मिल जाता है, वही जगह यहाँ पे इन्फिनिक्स में आपको MediaTek Helio G ninety T आपको मिल जाता है। नोकिया में आपको इलेवन नैनोमीटर पावर एफिशिएंट है, वही जगह इन्फिनिक्स जो है वो ट्वेल्व नैनोमीटर पावर एफिशिएंट आपको मिल जाता है। सीपीयू दोनों ऑक्टा कोर है, नोकिया में टू पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़, वही जगह इन्फिनिक्स जो है यहाँ पे two point zero five gigahertz आपको मिल जाता है। जीपीयू आपको नोकिया में एंड्रियो छः सौ दस, वही जगह इन्फिनिक्स में आपको A R M Mali G seventy C M C four आपको मिल जाता है। एंड्रॉइड में आपको यहाँ पे नोकिया में अच्छी बात यह है कि यहाँ यहाँ पे आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिल रहा है, इसमें आपको दो साल के गारंटीड अपडेट आपको मिलेंगे। और दोस्तों इसमें आपको कोई भी ब्लॉटवेयर्स, कोई भी बैन चाइनीज ऐप, कोई भी एड्स आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसका मतलब कि आपको जो एक्सपीरियंस रहने वाला है वो काफ़ी स्मूथ रहने वाला है। वजह इन्फिनिक्स में आपको यहाँ पे इन्फिनिक्स का एक्स ओ एस सेवन आपको मिल जाता है, जिसमें आपको कोई भी बैन चाइनीज ऐप, कोई भी एड्स देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको ब्लॉटवेयर्स देखने को जरूर मिलेंगे। और दोस्तों यहाँ पे कुछ और अगर फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे नोकिया में आपको रियर माउंट यानी पीछे साइड फिंगरप्रिंट मिल जाता है, फेस अनलॉक आपको मिल जाएगा। इन्फिनिक्स में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट मिलेगा, जिसमें आपको फेस अनलॉक का भी ऑप्शन दे रखा हुआ है। यहाँ पे three point five M audio jack मिल जाती है, Bluetooth version four point two हमको यहाँ पे नोकिया मिल रहा है, थोड़ा सा ओल्ड हो चुका है। इन्फिनिक्स में हमको फाइव पॉइंट जीरो मिलता है, डुअल बैंड वाईफाई हमको यहाँ पे दोनों मिल रहा है। एन एफ सी का सपोर्ट नोकिया मिलता है लेकिन इन्फिनिक्स में नहीं मिलेगा। सिम ट्रे यहाँ पे थ्री स्लॉट दोनों में दे रखा हुआ है, यानी कि आप dual SIM plus memory card आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे नोकिया में आप पाँच सौ बारह जी बी तक की एक्सटेंड कर पाएंगे, इन्फिनिक्स में आप दो सौ छप्पन जी बी तक की एक्सटेंड कर पाएंगे। दोनों फोन फाइव जी नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे नोकिया में आपको वाइड बैंड एल वन का सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि दोस्तों जब आप नेटफ्लिक्स और अमेजन का कंटेंट जब आप स्ट्रीम करेंगे तो यहाँ पे एच डी में कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इन्फिनिक्स में हमको वाइड बैंड एल वन तो नहीं, वाइड बैंड एल थ्री मिलता है, यानी कि आप फोर एट्टी पी तक की यहाँ पे नेटफ्लिक्स और अमेजन का कंटेंट स्ट्रीम कर पाएंगे। गूगल कैम का सपोर्ट हमको दोनों मिल जाता है, जी पी एस मिल जाता है, डुअल फोर जी वोल्ट है। और दोस्तों यहाँ पे एफ एम रेडियो आपको आपको यहाँ पे दोनों में सपोर्ट मिल जाता है। स्पीकर दोस्तों यहाँ पे दोनों के काफ़ी अच्छे हैं, यहाँ पे दोनों में बॉटम फायरिंग स्पीकर आपको मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे इन्फिनिक्स में एक काफ़ी अच्छा कदम उठाया कि यहाँ पे आपको डी टी एस का भी सपोर्ट दे दिया है, तो दोस्तों इससे आपकी जो ऑडियो क्वालिटी है वो और भी ज़्यादा इनहेंस हो जाएगी। तो दोस्तों ये हो गया इसका डिटेल रिव्यू। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और अच्छे नए कंटेंट के साथ।